बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav डरपोक आदमी है। अब डरपोक आदमी किसके सामने? तो नीतीश कुमार के सामने। और हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो प्रमाण सहित आपको हम आगे बताएंगे। आपको बताएंगे कि तेजस्वी यादव जब विपक्ष में थे तब नीतीश कुमार के शराबबंदी वाले फैसले को लेकर तेजस्वी अपना दम दिखाते हुए कहते थे कि या तो सरकार वाकई में शराबबंदी पूर्ण रूप से लागू करवा दे, या तो फिर सरकार जो कई हजार करोड़ का एक पैरेलल ब्लैक इकोनॉमी दारू के कारण शुरू हो चुका है, उस पैरेलल ब्लैक इकोनॉमी को सही तरीके से शराब बेचकर, सही शराब बेचकर कम से कम गवर्नमेंट उसका टैक्स ले। अब आगे आपको हम यह बात इसलिए करेंगे क्योंकि इस वक्त पर बिहार में जहरीली शराब के कारण लगातार लोग दुनिया छोड़कर जा रहे हैं, हाहाकार मचा हुआ है। जो आरोप लग रहा है कि जहरीली शराब के कारण उन तमाम लोगों की तबीयत खराब हुई। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि विजय सिन्हा कहते हैं कि पांच में से सीतामढ़ी में चार यादव थे जो शराब पीकर दुनिया छोड़कर चले गए, लेकिन तेजस्वी एकदम चुप हैं। अब आगे तेजस्वी यादव के उस पुराने बात का जिक्र करेंगे जहां पर वह कहते थे, उनकी पार्टी कहती थी कि नीतीश कुमार जी शराबबंदी लागू नहीं हो पा रही है तो कम से कम शराब को सही तरीके से बिकवाने के लिए एक पूरा का पूरा सिस्टम तैयार करिए और शराबबंदी को खत्म करिए। आगे आपको हम सब कुछ बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा परिचय है। और नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड की सरकार बनने के कुछ दिन पहले शराब के कारण बिहार में कुछ लोग दुनिया छोड़कर चले गए थे। वहां पर खूब हंगामा मचा। तेजस्वी यादव ने अपने पार्टी के कुछ नेताओं को, विधायकों को एक कमेटी बनाकर, टीम बनाकर वहां पर जांच के लिए भेजा। उस टीम ने वहां पर जाकर कहा कि अगर शराबबंदी नहीं हो पा रहा है तो शराब को चालू करवाइए, कम से कम सरकार टैक्स तो कमाएगी। तेजस्वी यादव इस बात को कई दफा बोल चुके हैं कि नीतीश कुमार के माफिया हैं और उन्हीं माफियाओं के जरिए पार्टी के पास पैसा पहुंचता है। और वो माफिया कौन है? तो वो माफिया शराब बेचने वाले बड़े-बड़े धुरंधर बाहुबली हैं। वो माफिया पैदा हुए हैं जो कई हजार करोड़ का शराब बेचकर ब्लैक में एक पैरेलल इकोनॉमी खड़ा कर चुके हैं।
यह बात तेजस्वी यादव ने कहा था कि बिहार में माफियाओं ने एक पैरेलल इकोनॉमी केवल और केवल शराब बेचकर खड़ा कर दिया है। अब सबसे पहला सवाल कि क्या आप डिप्टी सीएम के पद का शपथ ले लिए तो उसके बाद वो ब्लैक इकोनॉमी जो था, वो पैरेलल ब्लैक इकोनॉमी चालीस हजार करोड़ का, बीस हजार करोड़ का, जिसका जिक्र नेता करते थे, आपकी पार्टी के नेता करते थे, आप करते थे, वो अचानक से खत्म हो गया। और अगर वह खत्म हो गया तो अब शराब कहां से मिल रही है? बिहार में अब शराब कैसे पहुंच रही है? कैसे पटना तक कई कई चेक पोस्टों को पार करके शराब आ जाती है और कई दफा पटना में आकर वो शराब पकड़ी जाती है? और यह सारे के सारे सवाल इसलिए क्योंकि तेजस्वी यादव विपक्ष में थे तो लगता था कि एक युवा चेहरा है, एक युवा नेता है, तो वो इस लिहाज से सोचता है कि अगर हम कोई काम करेंगे तो उसमें क्या फायदा है, क्या नुकसान है। लेकिन जब सत्ता में तेजस्वी यादव आते हैं तो अब गोपालगंज से लेकर सीतामढ़ी तक में जहरीली शराब के कारण हाहाकार मचा है। जो दावा लोग कर रहे हैं, जो परिजन कर रहे हैं, उसके मुताबिक हालांकि प्रशासन अब तक गोपालगंज वाले मामले में लीपा पोती करने का शायद प्रयास कर रही है, लेकिन सवाल वही है कि क्या तेजस्वी यादव अब हिम्मत दिखा पाएंगे कि वो इस बात का जिक्र कर दे कि आखिरकार अगर शराबबंदी अच्छे से लागू नहीं हो पा रही है तो हम सही शराब कम से कम बिहार में कंट्रोल में करके बिकवाएं, जिससे कि जहरीली शराब लोगों तक ना पहुंचे। और दूसरी बात कि जो कई हजार करोड़ के ब्लैक पैरेलल इकोनॉमी का जिक्र होता था कि बीस हजार करोड़, तीस हजार करोड़ रुपया माफिया संचालित कर रहे हैं बिहार में, उस बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार करोड़ रुपयों को सरकारी खजाने में डाला जाए और सरकारी खजाने में वो रुपया जाएगा तब आम जनता के सहूलियत के लिए सरकार काम कर पाएगी, ना कि अगर कोई माफिया बिहार में शराब का सप्लाई करेगा तो उन पैसों से सरकार कुछ कर पाएगी। फिलहाल तेजस्वी यादव पर सवाल इसलिए क्योंकि ताड़ी से लेकर शराब तक के मुद्दे पर जो नेता विपक्ष में रहकर खुलेआम बोलता था, बिना डरे बोलता था, वह इस वक्त पर इतना डरा हुआ है कि अपना मुंह तक नहीं खोलता। आपकी क्या इस पर राय है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।